हेलो हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी कुछ ठीक नहीं हूँ क्योंकि हस्बैंड और मम्मी बीमार हैं, क्योंकि उनको कोरोना का सिम्टम है और वो QUARANTINE में हैं, तो बेबी का ध्यान हम ही रख रहे हैं और हमको भी कोल्ड और फीवर आ रहा है, लेकिन Family में किसी ना किसी को तो ध्यान रखना ही है और मम्मी लोग को और हस्बैंड को ज़्यादा है, तो हम ही बेबी के पास हैं और हम हम भी मास्क ही लगाकर बेबी के पास रह रहे हैं क्योंकि कोई दिक्कत ना हो बेबी को, इसीलिए क्योंकि बेबी का इम्यूनिटी पावर जो होता है बहुत कमज़ोर होता है। तो दोस्तों अब हम तैयार होकर के हॉस्पिटल जा रहे हैं दिखाने के लिए। अब हमें भी टेस्ट करवाना है और मम्मी और हस्बैंड भी जा रहे हैं क्योंकि एब्डोमिनल में पेन हो रहा था। तो ये देखिए हम हॉस्पिटल में पहुंच चुके हैं और हॉस्पिटल की कंडीशन दोस्तों क्या बताएं, इतना ज़्यादा भीड़, लंबी चौड़ी लाइन लगा करके फिर दिखाना पड़ता है और डॉक्टर भी इतना दूर बैठते हैं। डॉक्टर अपने चैम्बर में बैठेंगे तो पेशेंट कमरे के चैम्बर के बाहर बैठते हैं और वहाँ से देखते हैं। बहुत ही बुरा हाल है। भगवान से यही प्रेयर है कि जल्दी से कोरोना की वैक्सीन बने और सब कुछ ख़त्म हो जाए और नॉर्मल लाइफ आ जाए। तो ये हम घर पे आ गए हैं और हमारी हालत खुद देखो, बुखार से बिल्कुल पीड़ित हैं और इतने सारे कपड़े डालने पड़े थे, वॉशिंग मशीन में सुखाए थे, तो सारे कपड़े रख रहे हैं अच्छे से ताकि सूख जाएं, क्योंकि इतना ज़्यादा वीकनेस हो गई है फीवर की वजह से। और डिलीवरी का अभी एक ही मंथ हुआ है, ऑपरेशन से हुआ है, मेरा सी सेक्शन हुआ है, तो काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं Family में, लेकिन क्या करें, करना तो पड़ेगा ही क्योंकि और कोई तो है नहीं करने के लिए। तो अभी वॉशिंग मशीन में कपड़े धुले थे, उसी कपड़े को यहाँ पे डाल रहे हैं, फैला रहे हैं ताकि सूख जाए और छत पे जाने की तो हिम्मत ही नहीं है। यही है आजकल मेरा रूटीन चल रहा है सुबह से लेकर शाम तक, क्योंकि दो जन Family के QUARANTine में ही हैं। और तो दोस्तों उनका दिखाते हैं रूम कैसा है और क्या-क्या घर में अलग कर रखे हैं होम QUARANTine. चलिए दिखाते हैं उनका रूम मम्मी का। और ये मम्मी का रूम है और यहाँ पर इलेक्ट्रिक केतली रखा गया है, गरम करके पानी पीती हैं और यहीं पे सोती हैं, क्योंकि ये है भगवान का कमरा जिसको जहाँ हम लोग पूजा करते हैं। और आजकल मम्मी इसी कमरे में रह रही हैं और इनका थाली, इनका बर्तन, इनका गिलास, इनका कटोरी सब अलग है। और ये है हमारा कमरा और इसमें हस्बैंड रह रहे हैं, इनका भी थाली बर्तन सब कुछ अलग है। और हम दूसरे कमरे में आजकल रह रहे हैं क्योंकि क्या है, हस्बैंड को अपने ही कमरे में नींद आती है और वो किसी और के कमरे में नहीं रह सकते हैं। तो भगवान से यही प्रेयर करते हैं कि सब कुछ जल्दी से ठीक हो जाए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।